हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ facebook par apna naam kaise change kar सकते हैं, सबसे सरल तरीका बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अभी देख सकते हैं हमारी facebook पर हमारा नेम है अरविंद भाई। तो दोस्तों इसे हम चेंज करने वाले हैं। तो दोस्तों इसे चेंज करने के लिए आपको करना क्या है, सिंपली आपको फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको राइट साइड में दिखाई दे रहे तीन लाइन पर क्लिक करना है। जैसे आप तीन लाइन पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी। तो आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। एंड सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करने के बाद दोबारा आपको जस्ट नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मिल जाएगा प्रोफाइल, एंड प्रोफाइल के नीचे आपको मिलेगा अकाउंट, अकाउंट के जस्ट नीचे आपको मिलेगा पर्सनल इन्फो। तो आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। जैसे आप पर, पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ आपको जनरल के नीचे मिल जाएगा नेम। तो आपको नेम चेंज करना है तो आपको नेम पर क्लिक करना है। जैसे आप नेम पर क्लिक करेंगे उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ अब आपके नेम के नीचे तीन बॉक्स मिल जाएंगे, first name, middle name, last name. तो यहाँ से आपको जो भी चेंज करना है तो यहाँ से आप जो है आप चेंज कर सकते हैं। तो जैसे कि हमें भाई को हटाना है और कुमार को रखना है। और दोस्तों नीचे आपको नोट्स में मिल जाता है कि आपने फेसबुक अकाउंट का नेम चेंज कर रहे हैं, अगर आप अगली बार चेंज करना चाहें तो आप साठ दिनों के बाद ही कर पाएंगे, यानी कि आज के बाद आप साठ दिनों के अंदर नेम अपना चेंज नहीं कर पाएंगे। तो आपको जो भी यहाँ से चेंज करना है सिंपली आपको जो है टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद आपको रिव्यू चेंज पर क्लिक करना है। जैसे आप रिव्यू चेंज पर क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रीव्यू योर न्यू नेम। तो यहाँ पर जैसे लिखा हुआ अरविंद कुमार, कुमार अरविंद, तो आपको जो भी अच्छा लगे वो यहाँ पर आपको रहने देना है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे मिलेगा to save this setting please enter your Facebook password. तो यहाँ पर आपको बॉक्स मिलेगा, इस बॉक्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड डालना है। अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड भूल गए हैं तो उस पर हमने एक कंप्लीट वीडियो बनाया, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वो वीडियो एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। तो उस वीडियो को देखकर इजीली अपने फेसबुक के पासवर्ड को पता कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर सिंपली अपना पासवर्ड जो है डाल देना है इस बॉक्स में। तो चलिए दोस्तों मैं अपना पासवर्ड डाल देते हैं।
पासवर्ड डालने के बाद सिंपली आपको सेव चेंज पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों सेव चेंज पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका सक्सेसफुली नेम चेंज हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम अपनी फेसबुक प्रोफाइल को दोबारा ओपन कर लेते हैं और देखते हैं हमारा नेम चेंज हुआ या नहीं। तो जैसे दोस्तों हम फेसबुक अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं अरविंद भाई की जगह पर अरविंद कुमार आ चुका है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you so much.